हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरी इस नए वीडियो में, जहां पे आज हम Exercise 1.1 का क्वेश्चन नंबर 4 करने वाले हैं। अब ये जो क्वेश्चन है ये बड़ा ही जाना पहचाना है, बट थोड़ा सा अनजाना है। अब ये कौन सा क्वेश्चन है ये तो हम देखने वाले हैं, तो शुरू करते हैं। पहले पढ़ लेते हैं और फिर आगे बढ़ेंगे। Use Euclid's division lemma to show that the square of any positive integer is either of the form 3m और 3m plus 1 for some integer m। तो जो हमको एनी पॉजिटिव इंटीजर है उसका जो स्क्वायर है वो 3m और 3m प्लस 1 में होना चाहिए, बस इतना ही दिखाना है इसमें। तो बुक में एक हिंट दिया गया है, लंबा चौड़ा वाला, एकदम लंबा चौड़ा हिंट दिया गया है, तो उसको देख के टेंशन में आने की जरूरत नहीं है। वो बस आपको ये बताया गया है कि किस तरीके से आपको ये क्वेश्चन करना है, जो कि हम ऑब्वियसली यहाँ पे देखने वाले हैं। अब इसके आगे की दो परमानेंट चीजें वो भी हमको पता है। तो आर की क्या पॉसिबल वैल्यूज होंगी, 0, 1 एंड 2। तो अब पॉसिबल आर की वैल्यूज हमारे पास है, सीधा सीधा इंप्लीमेंट करेंगे। तो सबसे पहली चीज देखो, आर अगर 0 है हमारा, that is a is equals to three Q, और इसी तरीके से आपको पता है कैलकुलेशन जाने वाले हैं, दैट इज, अब हमने यहाँ पे आर की वैल्यूज तो निकाल ली, उसके हिसाब से इक्वेशंस भी फॉर्म कर दी, बट यहाँ पे थ्री एम या थ्री एम प्लस वन में चाहिए, यहाँ पे three Q three Q plus one में है, कैसे चलेगा, क्या करेंगे? तो अब अगला जो स्टेप है ये इंपॉर्टेंट है, अगली जो चीजें हैं इंपॉर्टेंट है। हम क्या करेंगे, अब इनको स्क्वायर करेंगे, squaring a is equals to three Q. तो अब यहाँ पे हम दोनों ही साइड को क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे। सिर्फ ए को स्क्वायर करने से कुछ होने वाला है नहीं, ये बस उसी तरीके से है जैसे दो छोटे बच्चे हो और एक के सामने दूसरे को चॉकलेट दिया तो दूसरा भी जिद करेगा, उसी तरीके से यहाँ पे बस एक को स्क्वायर करने से सोल्यूशन नहीं निकलने वाला। अब दोनों साइड को स्क्वायर करेंगे, that is a square is equals to three Q square. अब ऑब्वियसली इसका क्या होगा, अब देखो यहाँ पे इंपॉर्टेंट स्टेप है, दैट इज हम यहाँ पे अभी 3 का मल्टीपल बाहर निकालेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, a is equals to three three Q square. अगला स्टेप जो है वो कुछ इस तरीके से होने वाला है कि हम थ्री क्यू स्क्वायर को m डिनोट करेंगे या कंसिडर करेंगे, ठीक है। अब हमने इसको कंसिडर कर लिया तो ए स्क्वायर क्या हो जाएगा, a square is equals to three m. ये इक्वेशन कुछ इस तरीके से बन जाएगा और ये हमारा पहला इक्वेशन होगा। अब आगे भी हम ऐसे ही स्क्वायर करने वाले हैं और हमारा दूसरा जो वैल्यू है वो है a is equals to three Q plus one.
अब इसको जब हम स्क्वायर कर रहे हैं तो कुछ इस तरीके से जाएगा, वो देखो a square is equals to three q plus one whole square. तो अब आपको यहाँ पे एक इंटरेस्टिंग चीज दिखाई देगी जो हम एट्थ एंड नाइन्थ में समझते थे, पढ़ते थे, that is जो फॉर्मूला आपको डिस्प्ले हो रहा है स्क्रीन पे, that is a plus b whole square. अब इसी को इंप्लीमेंट करते हुए हम यहाँ पे इसको डिस्ट्रीब्यूट करने वाले हैं। तो सिंपली कैसा फॉर्म हो जाएगा इसका, a square is equals to, अब जब थ्री हम कॉमन निकालेंगे तो वो कुछ इस तरीके से दिखेगा, a square is equals to three बाहर निकाला, अब ऑब्वियसली थ्री से जाएगा q square plus two q, अब ब्रैकेट क्लोज हो जाएगा और ऑब्वियसली बाहर हमारा वन आने वाला है। अब देखो यहाँ पे जो three q square plus two q है, हम इसको एम कंसिडर करेंगे जैसे यहाँ पे किया था, ठीक है। हमारा इक्वेशन कुछ इस तरीके से बन जाएगा, that is three m plus one, और अब ये हमारा क्या होगा, इक्वेशन टू होगा। तो यहाँ पे जब आप टू से कर रहे हो तो एक स्पेशल थोड़ा सा माइनर सी चीज एडअप हो जाती है, ज्यादा कुछ नहीं, ठीक है, थोड़ा सा कुछ तो माइनर एडअप हो जाता है, वो आपको दिख भी जाएगा और मैं आपको वहां पे बता भी दूंगा कि यहाँ पे क्या हो रहा है। तो अब ऑब्वियसली हमें वही फॉर्मूला यूज करना है और a square is equals to क्या आ जाएगा, that is, तो थ्री को मल्टीपल करने से पहले जब ऐसे कुछ चीजें आ जाती है तो आपको ऑब्वियसली क्या देखना है इसमें कि इसमें से क्या थ्री निकल रहा है, बड़ी ही माइनर सी चीज एडअप हो जाती है, that is a square is equals to nine q square plus twelve q, और हम यहाँ पे इसको थ्री प्लस वन कर देंगे, क्योंकि हमने ऐसा क्यों किया, हमें ये दिखाना है, किसी भी तरीके से शो करना है हमको ये, ठीक है। अब ये जो ब्रैकेट में ये पूरा का पूरा नंबर है, इसको हम क्या करेंगे, एम इंप्लीमेंट करेंगे, that is हमने इसको एम इंप्लीमेंट कर लिया तो क्या होगा इसका, किस तरीके से होगा, a square is equals to three m plus one, और अब ये हमारा हो जाएगा इक्वेशन थ्री। तो यहाँ पे देखो किस तरीके से निकलेगा एंडिंग स्टेटमेंट, that is कुछ इस तरीके से वो स्टेटमेंट निकलेगा, that is equation one two and three से हमें ये पता चलता है कि कोई भी पॉजिटिव इंटीजर हो वो हमेशा थ्री एम या थ्री एम प्लस वन के फॉर्म में ही होने वाला है। अब आपको समझ में आया हमने यहाँ पे वन टू एंड थ्री क्यों लिया, because बाद में ज्यादा स्टेटमेंट यूज करने की जरूरत ना पड़े। तो हमने यहाँ पे क्या कर दिया भाई, हमने तो शो कर दिया कि ऐसा भी हो सकता है। तो बस यहाँ पे आपको एक चीज याद रखना है, जब ऐसे कुछ नंबर आए जो कि डायरेक्टली जो भी नंबर दिया है, जैसे यहाँ पे थ्री नंबर दिया था उससे मल्टीपल नहीं है, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, इस तरीके से उस नंबर को डिस्ट्रीब्यूट कर देना है ताकि हम उसे इजीली ब्रैकेट के अंदर ले सके और उसे इंप्लीमेंट कर सके। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, जिसको हम जान चुके हैं, जो अभी ज्यादा अनजाना नहीं रहा है। इस फॉर्म को भी हमने देख लिया, इस ट्विस्ट को भी हमने जान लिया। बस इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर फाइव भी है और उसमें हमें क्यूब पूछे गए। तो वीडियोस को लाइक एंड शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और अब तक नहीं किया तो तुरंत तुरंत के तुरंत कर दो, क्योंकि Gc पे फर्स्ट अप्रैल से एक नया सेक्शन एड ऑन हुआ है जो कि है 24/7 QnA का, जहां पे आप Gc पे आप अपने सवाल पूछ सकते हो, डाउट्स पूछ सकते हो, प्रॉब्लम पूछ सकते हो और within the time span of one to three hour आपको मिलने वाले हैं उसके जवाब। ओके, सो आप भी सवाल पूछना शुरू कर दीजिए और Gc भी पूरी तरीके से तैयार है आपके सवालों का जवाब देने के लिए। तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दो and thank you for watching this video friends.